नमस्कार, बहुत दिनों के बाद फिर से मैं ये वीडियो शेयर कर रहा हूं, आज मैं बताऊंगा कि खयाल गया कि में, आठ अंग उसमें होता है, अश्टांग बोलते हैं, ये बढ़ों से बुज़ुर्गों से जो सुना है मैंने, वही आज मैं शेयर करूँगा, मैं सबसे पहले एक बात बोलना चाहते हूं, जो भी मैं बता रहा हूं या बताएंगे, सभी मेरे बुज़ुर्गों और मेरे गूरों से जो सुना है, वही हम आप लोगों से शेयर कर रहा हूं, ये मेरी खुशनसीबी है कि मैं ऐसी एक संस्ता में गाना सिखा, जो पूरा हिंदुस्ता में कहीं पे नहीं है, यह संगीत रिसर्च अकडेमी, आईटीसी जो कंपनी है, वो लोग का है ये अकडेमी, जहां पे गुरुओं को साथ, शागिर्दों को रख कर सिखया जाता है, दस, बारा, पंदरा, सोला साल, जितना टाइम लगे, शागिर्दों को सिखने का, खाने का, मेडिकल, सब फ्री होता है, और उपर से स्कोलाशिप मिलता है, आप कौन लोग थे यहां, पंडित एक कानन, मालवी का कानन, निव्रितिववा सरनायक, गिर्जा देवी, उल्हाश काशलकार, आजय चाक्रवर्ती, लतापाद हुसेन खा, पंडित, सब के पहले पंडित, मैं बोलता हूँ, तो मैंने पंडित, एक कानन जी, पंडित अरुन भादुरी, बाद में मैं पंडित केजी गीन दे, और पंडित सुलील भुष्ट जी से तालिम दिया है, किराना घराना और आगरा घराने का तालिम मुझे मिला है, मैं जह गाता हूँ, दोनों के मिला कर गाता हूँ, अब क्या होता है, इतने सारे उस्ताद, पंडितों के बीच में, कोई अगर रहेगा, तो वो खुद बाख हो, और जो हमारे कमपस जो है, वहां पर सब रहते थे, रहते हैं, तो मैं जो भी बता हूँगा, उन लोगों से, जो सीखा है, सुने है, वही हम, हम बताएंगे, हो सकता है, कि अगर कुछ गलती हो, वो मेरी है, हो सकता है कि मेरे समझने में थोड़ा सा गलती हुई है, लेकि मैं यह सब बातें शेयर करना चाहतू हूँ, इसलिए, हो सरे स्टूडेन को यह मोगर नहीं मिलता है, क्या और क्या होता है, कोई एक व्यक्ति, एक उस्ताद या पंडित, कोई आदमी संपूर्ण नहीं है, कि इनको सब मालूम है, ऐसे नहीं है, तो जिन से जो चीज मुझे मिला है, मैं सब के साथ शेयर करना चाहता हूँ, ताकि सब इसका जो फैदा उठा सके, कुछ सीख सके, यह मेरी बात बोलने के बाद, तुम लोग, आप लोग सोच, सोचिये, अगर ठीक नहीं लागे, तो मत करना है, अगर ठीक लागे, तो करना तो आज मैं बताँगा, अस्टंग, क्या होता है, अलाप होता है, बंदिश होती है, विस्तार, तान, सरगम, बोल, बोलतान, बहलावा, बहलावा, और कुछ चीज जो मेरी खुद का सोच है, जैसे के पुकार भी है, अब आज मैं थोड़ा-थोड़ा करके बताऊंगा, स्टेप बाइ स्टेप, किस तरह से खयाल गाने, गाना, जो गाय की जो है, वो आगे जाता है, अब एक बात मैं क्लियर कर जिरे चाहते हूँ, यह खयाल, खास करके हमारे बंगली लोग खयाल को हम लोग यह बोलते है खयाल, खयाल, और खयाल का बंगली मीनिंग है, जो जी में आये, वो करना को खयाल बहुते हैं, लेकिन यह खयाल है, फार्सी वर्ड है, खयाल के मतलब है कलपना, ड्रिम, इमाजिनेशन, तो मैं पहले एक राग लेता हूँ, मैं एक एक करके, एक के बाद एक में गाता हूँ, फिर उस उस अंग किस तरह से बढ़ाना चाहिए, यह हम बात में हम बताएंगे, इस प्प्रशण किस आफ। इसके बाद आता है बंदिश कामान दाग दो रा से जैने तो तो हो इते रात गुतरात इत जात काबर ना दाग दो पूरा बंदिश भर लिया और कोई कोई होता है दो बार गाता है कोई कोई एक अब कब्र धंग तोरा सजनी तू तो इत्रात उत्रात दीती जात् इसको लेकर हम बिस्तर करेंगे इस तो बोल बिस्तर होता है क्योंकि यह बंदिश का जो बोल है वो लेकर हम बिस्तर करेंगे सजनी का बन धंग तोरा सजनी इसका भी एक सिस्ट्म होता है तोरा कबन डग तोरा सजनी इसका भी एक सिस्ट्म होता है फिर बोल का काम आता है यह खास करके अगर अगरा जैपूर वालियर यह गरना जै गरना जो है इसमें गया जाता है कबन धंग तोरा सजनी इसका भी एक सिस्ट्म होता है सजनी इसका भी अलग अलग स्ट्राइल होता है चंद होता है पर इसको सरगाम बोलेंगे इसका भी एक सिस्ट्राइल होता है इस बहुत सारे गयकि में सरगम स most इसका नहीं है इसद्राइल होता है कれ będziemy थेखे इसद्राइब इसमें स्ट्राइब है सरगम का भी भरेटी होता है उजा का वान दो इसको ही अगर आ करके बोलेंगे तो आकर हो तान, तान बोलते हैं, स्वार से बोले तो सरगम, तान से बोले तो तान, और गाने का बूल के साथ बोलते हैं, तो बूलता है, आ, का बन डगता है, मैं इसको बोल के साथ बोलतन है, तो बोलता है, तो बोलता है। वरेड यह होता है। कवन नंगतूरा सच जनी कवननननननननननननननननननननननननननन . का बाना डंग तूरा साजाने तू तो इतरा दतमना डंग तू ऐसा है अपने खतम हो जाते है फिर दूरत आता है दूरत आता है दूरत का भी काने का कुछ होता है अब हूँ लालन में का जुग बीत गए रे तुमर मिलने को तरप तरप जिया रातर से रे अब हूँ लालन उमगे नैना बाररे से जर लागे जिया रातर से दा मिने से कौद चौद में हट बापर से रे अब हूँ लालन में आप बंदिश को हम भरेंगे बंदिश भरना इसको बुलता है कैसे चार अब हूँ लालन लालन अब हूँ लालन में का अब हूँ लालन अब हूँ लालन कैनला अब हूँ लालन मेर अब हूँ लालन मेर लालन में ऐसे भरते है फिर छोड़ा चलो सेवश art सबस्क्रेंद पर ने टोटेंगे खोंसाब टोफक्षिण ड़ा टुटेंगे अब बड़ा सर्गम को इसके अले अले अलेटी होता तक फिर तान यह बराबर लाएने तान छोटा तान, बड़ा तान, कैसे भी फिर इस तरह गत तान जो करने मतल पुकार उमगे नेना बादर सी नेना उमगे नेना बादर सी जर लागे जर लागे जर लागे उमगे नेना बहुत अच्छा लगता है सुनने में जिसे दिल का जितना दर्द है भागवान के लिए अपना दर्द को जाहिर कर रहे हैं बता रहे हैं सुनने कोरे को तब बहला बाद जर लागे जर लागे जर लागे जर लागे कर दो हम सुनि हम जर लागे लागे लाग रही तग अब इसको ए में पार्ट जो विष्थर का, बोल का, सरगम का, एक एक पार्ट को हम रिकोर्ट करेंगे जर ट पना यह और सियर करेंगे आप लोगों से जितना रेस्पंच मुझे मिलेगा उतना हम शेयर करेंगे, बहुत सारा इसे फोन करके बताता है, गुरुजी दादा जो भी जो बोलता है, कि आप बहुत दिनों हो गया, आप अपलोट नहीं किया है, तो फिर बहुत दिनों के बाद ये खर रहा हूं, खुश रहेगा, नमस्कार.